GS News सची खबर आप तक जानकारी का समान नोगच्या पहुंसता है यहां की सड़कों की स्तिती काफी जरजर है बरशात के पूर्ष सडग बनने का निर्देश दिया उन्होंने बीपूर के मालगदाम में प्लेटफर्म संख्या दो पर आधादोरा कारी की जानकारी स्टेसन अदिख्शक से लिया जर काने का नुट दिया नुटऀशन के नुटधेशन के दौरान नुगठीया के DCI के झानकारी यार्प्रीयोंसे लिए और दरौ Изभूभ आर लिए 거 पकिए कहित है, एसको न मुठैशन के नुगठीया के ऐबीवाबक एवम ग्रामिनों के द्वारा विध्याले के प्रधाना द्यापक रहम उतार पासवन के साथ मारपीट के मामले में ग्रंगरा ठाने में मामला दर्च किया गया है इस मामली को लेकर प्रात्मिक सिक्चक्संग के द्वारा लगातार पुलिस अधिकारी से संपर कर मामदा दर्ज कराया है जानकारी का नुसार प्रताना द्यापक द्वारा लिखित आविदन दिया गया कि पंकच कुमार वा उसके भाई निरंजन कुमार के द्वारा विद्याले परिशन में पहुँच कर बच्चे बिमार होनी की जानकारी के बाद मेरे साथ मारपीट कर कुर्सी तोड़ फोड़ किया गया एक दर्जन से अधिक अज्यात लोगों को भी आरूपी बनाया गया है कुमार के नेतरुत में बड़ी संक्या में पुलिस पदादीकारी और महिला पुलिस पूर्ष पुलिस बल ठानाचित के महादलित तोला नवादा पहुँचे वहां पूरा घूम घूम कर अतिक्रमन कारियों को घर खाली करने को कहा किन्तु 15 वर्सों से रहती जमीन पर अरे विस्तापित परिवारों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा और सभी लोग पूर्वत रहे इसके बाद जैसे ही पदादीकारी की टीम कारवाई की प्रिक्रिया सुरू की मौके पर मौझूद बड़ी संक्या में महिलाई जम कर हंगामा करते हुए विरूत प्रदर्शन सुर रहेंगे जिस पर पतादीकारी ने इस दिसा में साकारात्मक्त परल करने का अस्वासन देते वे कापी समझाया बुजाया जिसके बाद लोग किसी तरह मौनने को तयार हुए और घर का सामान हटाना सुरू किया जिसके बाद बुल्डोजर से कारवाई सुरू हुई और सभ कि घर को गिरा कर धोहस्त कर दिया गया वहीं मौके पर इस कारवाई में SDO और SDPO के अलावा खरीक सीओ निशान्त कुमार थानादेक्ष पंकच कुमार जंडापुर ओपी प्रबारी उपेंद कुमार डोलवजा थानादेक्ष प्रभात कुमार खरीक थाने के हत्या के अपराद में अपर जीलाइबं सत्य नियाए दीज प्रथम नरेनर पाल सिंग ने दो सिद किया दो सिद नोगच्या प्रखेंड के कदवा ओपी छेत के जंगली टोला कदवा निवासी हुलो मंडल संजे मंडल विकास मंडल भुपेस मंडल बरुन मंडल अरुन मंडल विलास मंडल है क्या तब हो कि जंगली टोला कदवा के गौरी मंडल के अपरादियों ने 22 अगर 2016 को गोली मार कर रत्या कर दी थी गौरी मंडल सौच करने के लिए खेत की और जा रहे थे अपरादी ने गोली मारकर हत्या कर दी थी, जिसकी प्राथमी की मुरतक की पत्री सुनिता जवी के बयाउन पर दर्ज की गई जिसमें गाउं के ही हुलो मंडल, संचे मंडल, विकास मंडल, भुपेस मंडल, बरुन मंडल, अरुन मंडल, विलास मंडल को नामजद आरोपित बनाय गया अपर जिलाइबं सत्य नियाय धीज की नियाय आले ने सत्रवाद संख्याँ 785-2016 हुलो मंडल सत्रवाद संख्याँ 119-2017 के तहत संजय मंडल विकास मंडल भुपेस मंडल बरुन मंडल अरुन मंडल विलास मंडल के मामरी की सुनवाई हुई जुलाई को सुनवाई की जाएगी वही सरकार के और से ट्रायल में अभियोजन पक्ष की और से अपर लोक अभियोजक संभुनाथ सिंग्व लाल मुहन मंडल ने बहस में हिस्सा लिया ये आज मान्य अपर जिलाई बम सत्र नियाद हिस नोगचिया पर्थम के न्याले में सत्रवाद संख्या 758 शोलो और ढोलवज्जा नोगचिया थाना कांड संख्या 74 शोलो और अंतरगत दफा 332-34 में आज मुदाले मुदाले हुलो मंडल पिता सरोबडी मंडल को दोसी कडार दिया गया है मान्य नेले के द्वारा और इस थाना कांड संख्या जो उप्रूप बताया गया 34 शोलो उसमें एक सत्रवाद संख्या एक सौनथानवे सत्रो भी चल रहा था साथ साथ जिसमें संजय मंडल विकास मंडल रुपेश मंडल बरुन मंडल अनिन मंडल एबं बिलास मंडल को दोसी कडार दिया गया और सजा की बिंदू पर बाइस तारीक रखा गया है और उस दिन जो है कितनी सजा इन्हों को दी जाएगी वो उस दिन मंने न्याले द्वारा सुनाया जाएगा आज इन्हों को दोसी कडार दिया गया है ये लोग की अत्या के केस में मुझरिम थे और सुचिका सुनित्या देवी पती गोली मंडल थे और इन्हों की गभाही हुई थी और सवों ने केस का समर्थन किया था और इसी लाइप में आज मुझरिम न्याले में इनको दूसी कडार दिया है फिर हम लोग बाइस तारीक को इसकर दिखेंगे कि मुझरिम न्याले इनको कितनी सजा सजा का प्राभधान इसमें दो ही है तो हत्या के केस में या तो आजीवन कारावास या फांसी की सजा अब उस दोनों में कितनी सजा इनको दिखेंगे को मुझरिम न्याले विचार करेंगे अभी आपका परिचाई सर परिचाह मैं ये 758 सोलों में सरकार की और से अपर मा की ममता के आगे न्यायाले भी हुई तैयार बच्चों को दी महला बंदी के साथ रहने की अनुमती हत्या के आरोप में नगच्छय जेल में बंदी महला के साथ दो बच्चों को रहने की इजाज़त नयाया रहने दी है नोगचिया उपकारा में दहेज के लिए हत्या के आरोपित महिला गोपालपुर्थाने के नप्टोली आनिवासी रितू देवी से तीन वर्षी है दो बच्चे पड़ोसी के साथ मिलने आए मां से मिलने के बाद दोनों बच्चे घर जाने के लिए तयार नहीं हो रहे थे वह मां के साथ ही रहना चाते थे मां वह बच्चे को अलग किया जाने लगा तो दोनों रोने लगे जेलर भी और समंधे से पड़ गए कि बीना कोट के अनुमती के दोनों बच्चों को जेल में वह कैसे रख सकते हैं जेलर अर्विन कुमार ने इस समंध में एसी जेम प्रथम नयायाले को इसको लेकर आवेदन दिया दोनों बच्चे मां के साथ रहना चाते हैं नयायाले ने आवेदन के अलोक में दोनों बच्चे को मां के साथ रहने की जाज़त दे दी और से जाज़त मिलने के बार दोनों बच्चे को मां के साथ उसके वार्ड में भेज दिया गय सुसराल वालों की प्रतार्णा से तंग आकर सरीर पर किरासन तेल छड़कर आग लगा ली थी इलाज के दौरान भागलपूर अस्पताल में उसकी मौत हो गई थी हत्या के प्राथमिकी मृतक महिला की मा के बयान पर गोपालपूर थाने में दर्ज की गई थी जिसमें रीतू देवी सही चार को आरोपित बना गया था गोपालपूर ताने की पुलिस ने 25 जुलाइक और इतू देवी को एक वर्स या बच्चे के साथ गिरपतार कर जेल भेज दिया उसके दो बच्चे तीन वर्स और चार वर्स के घर में ही रह गये थे दोनों बच्चे मा से मिलने ज जबाख हादसे में जनड़ापूर ऑलियाबाद दीवासी मुरारी रायरो गये मुरारी राये का इलाज के गड़ा गिया सुनवर्सा का सुजीत बना सिये इलाके में जसन का माहौल बीपुर दक्षिन पंचायत के सुनवर्सा वार्ट संक्या चार बड़ी भगवती अस्तान निवासी किसान सब प्राइबेट सिक्षक बबलु कुमार वबेबी देवी का बड़ा पुत्र सुजीत कुमार सिये चार् सिवार समेद पूरे गाउं को भी अपने प्रतिभा के बल पर गर्मानवित किया है बी एलेस के सिख्षक ने कहा कि अनुदान की राशी से वंचित सिख्षक ने एक प्रेश वारता कर सुक्रवार को कहा कि अगर उन लोगों को जल से जल अनुदान की राशी नहीं मिलती है तो वे लोग अंदोलन करने को बाद हो जाएंगे महाविद्याले के सिक्षक, डॉक्टर रनवीजय यादब ने कहा कि 12 सिक्षक और 4 सिक्षक तरकर्मचारी को पिछले 8 साल सा अनुदान नहीं मिला है, अनुदान की आस में, दो सिक्षक गिलिप कुमार और कुमारी 37 इन्हा क निधन भी हो चुका है, सिक्षक ने कहा कि विश्व विद्याले द्वारा बनाएं गई कमीटी के द्वारा अब तक जांच नहीं की गई, जिसका आरण सिक्षक मायूसा है, सिक्षकों ने आरूप लगाया है कि सिंडिकेट द्वारा कई फरजी सिक्षकों को बाहल कर दिया सूख प्रसाद यादव, अनिल कुमार सर्मा, तरुन कुमार सिन्ना, मुहमद आरी पंसारी, रभी कुमार सिन्ना, विरेंद कुमार सिंग, घुगली साथ समित, अन्यभी प्रेसवारता में मौजूद थे जंडापूर में नुकड नाटक द्वारा बुंद बुंद सिचाई, योजना की दी गई जानकारी, शुक्रवार को जंडापूर पसिम पंचायद में अनुवंडल कृशी पतादिकारी, राजी इसकुमार के नितुर्ट में खरीब किसान, चौपाल का युजन किया गया, क किसान प्रखंड से अनुदानित दर पर बीज उठाव करें और लाब उठाएं, मौके पर किसान सलाकार ससी सर्माय ममलेक पार धीरश कुमार मोजूद थे, इस नुकड नाटक को देखने किसानों की भारी भीड जुटी थी